हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? तो आज मैं शेयर कर रही हूं आप सभी के साथ में Egg Devil बनाने की रेसिपी, जिसे आप भी एक बार ज़रूर try कीजिएगा। बहुत ही सिंपल और आसान है इसको बनाना और बहुत ही उम्दा लाजवाब बनती है ये। तो एक बार इस स्टार्टर स्नैक की रेसिपी को ज़रूर try करें। चलिए कैसे बनाना है सीख लेते हैं। सबसे पहले एक कढ़ाई लेनी है, इसमें आपको दो टेबलस्पून ऑयल प्लस दो टेबलस्पून बटर गरम कर लेनी है। जैसे ही इसमें बटर डालें ये मेल्ट होना शुरू हो जाएगी, तो आप इसको थोड़ा स्टर कर दीजिए। और अब आप इसमें two and half tablespoon refined flour यानी मैदा डालिए, ढाई चम्मच, और इसे बिल्कुल अच्छे से मिला लीजिए। यहाँ पे बटर में आपको मैदे को भून लेना है, तो तकरीबन आपको चार पाँच मिनट लग जाएगा हाई फ्लेम पे इसको भूनते हुए। तो इसको आप लगातार अच्छे से भून लीजिए। पहले ये पूरा इकट्ठा होकर बाइंड हो जाएगी और फिर धीरे-धीरे ये थोड़ा सा लिक्विड के जैसा फॉर्म होने लगेगी। तो आप इसको लगातार भून लें। इसके भुनने की बहुत प्यारी सी खुशबू आने लगती है और इसका कलर भी थोड़ा बदलने लगता है। तब तक आपको लगातार पेशेंस रखकर मैदे को भून लेना है और ज़रा सा भी आपने एहतियात नहीं बरता तो ये जल भी सकता है। देखिए पहले से अब में कलर बदल चुका है अब, और अब मैं इसी पॉइंट पे यहाँ पे कुछ चीज़ें ऐड करूँगी। सबसे पहले जब मैदा भुन जाए तो इसमें आप एक बड़े चम्मच अदरक लहसुन की पेस्ट डालिए और इसके साथ ही हरे मिर्चों का पेस्ट डालिए। तो दोनों मैंने एक एक बड़े चम्मच डाली है इसमें। फ्रेश ताज़ा मिर्चों को ग्राइंड कर पेस्ट बना लिया है और ये डाल दिया है और मैदे के साथ में इसे भून ले रही हूँ। दो तीन मिनट तक हमें इसे भून लेना है और ये बिल्कुल ड्राई होने लगेगी। तो अब हमारा अदरक लहसुन यहाँ पे हरी मिर्चों के साथ में मैदे में बिल्कुल अच्छे से भुन चुका है, इसका टेक्सचर चेंज हो चुका है। तो अब इसमें हम लोग बॉइल्ड एंड श्रेडेड चिकन डालेंगे, जो कि मैंने 200 ग्राम लिया है। तो 200 ग्राम चिकन का मैंने बोनलेस चिकन लिया, उसको बॉईल कर लिया नमक डालकर और मिक्सी में ग्राइंड कर लिया और ये श्रेड हो गया है। और अब मैं इसमें ये पिसे हुए मसाले डाल रही हूँ। तो ये जो पिसा हुआ मसाला है इसमें नमक है one teaspoon, one teaspoon chicken masala powder, half teaspoon white pepper powder, one teaspoon red chilli powder और क्वार्टर टी स्पून हल्दी पाउडर। बस ये सारे मसाले हमें इसमें डालने हैं जो कि फ़ाइन पाउडर मसाले हैं। और इसके साथ ही जो हमने चिकन को बॉईल किया था उसका एक चौथाई कप पानी यानी कि चिकन स्टॉक ये डालेंगे और डालकर अभी लगातार से चिकन को भुने हुए जो हमने चीज़ें भुनी हैं उसके साथ में अच्छे से मिला लीजिए। तो यहाँ पे फ्लेम आप हाई रखें और हाई फ्लेम पे इसे भून लीजिए। लगातार से आप इसको अच्छे से चलाएं, फ्लेम को मीडियम रखें और मीडियम फ्लेम पे ये जो चिकन है श्रेडेड चिकन, इसके साथ में आप सारी चीज़ों को, मसालों को अच्छे से मिला लीजिए, भून लीजिए। जैसे जैसे हम इसको लगातार भूनते जाएंगे तो तीन चार मिनट हो चुके हैं भूनते हुए, यहाँ पे कलर इसका बदल चुका है। इस पॉइंट पे हमें इसमें एक कप पानी डालना है जो कि 200 एम एल पानी है, और ये पानी डालकर हमें इसको लगातार मिलाना है। फ्लेम अभी हाई रखेंगे और हाई फ्लेम पे इसे बिल्कुल अच्छे से मिलाते जाएंगे, क्योंकि मैदा था, पानी डाला है तो वो थोड़ा लिक्विड पेस्ट जैसा होने लगेगा और चिकन में मिलता जाएगा। इसी तरह से इसका टेक्सचर बदल जाता है यहाँ पे पानी डालने के बाद में। और इसको तब तक भूनें आप जब तक ये कढ़ाई या पैन को छोड़ने नहीं लगे।
लगातार भूनने से इसकी थिकनेस भी चेंज होगी और ये बहुत अच्छा डो जैसा बन जाएगा। इसी टाइम पे बीच में मैं इसमें एक मुट्ठी भरकर फ्रेश बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल रही हूँ और इसे डालकर अच्छे से मिला ले रही हूँ। इसको बिल्कुल हमें ड्राई कर लेना है। अभी ये थोड़ा सा इस तरह का लिक्विड सा दिख रहा है, ये और ड्राई हो जाएगा और डो जैसा बिल्कुल बन जाएगा। तो यहाँ पे आप हाथ नहीं रोकें, लगातार हाई फ्लेम पे इसको भूनते रहें, लगातार भूनते जाएं, जिससे इसका जो टेक्सचर है वो बदल जाएगा और मैदे से ये चिकन जो है बाइंड हो जाता है और बहुत अच्छा डो जैसा बन जाता है। तो चिकन को मैंने प्लेट में निकाल कर ठंडा कर लिया है और ये डो बिल्कुल अच्छी ठंडी हो चुकी है, हाथ से टच कर पा रही हूँ मैं इसे। तो अभी हमें इसका पोर्शन लेना होगा। तो एक लार्ज शेप का हमें पोर्शन लेना है और इसके बीच में हमें एक अंडा डालना है। तो पहले इसका जो डो है इसको हाथों पे फैला लीजिए, इसकी टिक्की जैसी बना लीजिए और इसके बीचों बीच हाफ बॉइल्ड एग डालिए और डालकर इसको कवर कर दीजिए और ये डेविल एग का शेप ले लेता है, इस तरह का ये बन जाता है। सारे हमें इसी तरह से बनाकर रख लेने हैं। तो ये दो अंडे से मैं बना रही हूँ। तो देखिए मैंने इसी तरह से सारे बनाकर रख लिए हैं। पूरा जो मिक्सचर मैंने आपको बनाना बताया है उससे फ्रेंड्स जितनी क्वांटिटी में अगर आप चिकन लेंगे तो आप चार अंडों से आठ एग डेविल बना सकते हैं। तो यहाँ पे देखें मैंने इस तरह से इसे बना लिया है। अब अंडे को फेंट लेना है हमें, एक अंडा लेकर फेंट लिया मैंने और उसमें ये एग डेविल को कोट किया है डिप कर कर और इसके साथ ही ब्रेड क्रम्स ली है मैंने और इसमें मैं इसको मिला दे रही हूँ। यहाँ पे मैंने दोनों चीज़ों में नमक नहीं डाली है क्योंकि मैंने खुलता सा नमक डाला था, मैंने उसमें नमक बिल्कुल प्रॉपर डाली है, इसीलिए मैंने नमक नहीं डाला ना अंडे में ना ब्रेड क्रम्स में। इसी तरह से मैं इस प्रोसेस को दो बार कर ले रही हूँ जिससे अंडे में अच्छी कोटिंग आ जाती है और एग डेविल को अब हमें फ्राई कर लेना है। तो इसको फ्राई करने के लिए तेल मैंने गरम कर लिया था और जब तेल बहुत अच्छा हॉट हो गया तो इसमें मैंने दो एग डेविल डाले हैं और डालकर इसे मैं फ्राई कर ले रही हूँ। अभी एक साइड से ही इसको सिकने देते हैं और इसी तेल के टेम्परेचर में बहुत जल्दी ये फ्राई हो जाएगा, लेकिन आपको थोड़ा सा पेशेंस रखना होगा यहाँ पे क्योंकि इसे बहुत जल्दी भी हमें फ्राई नहीं करना है। देखें दो मिनट होगा और इसके एक साइड पे कलर आ जाएगा। जैसे ही आप साइड चेंज करें ना फ्रेंड्स, आप फ्लेम को धीमी कर दीजिएगा। फ्लेम धीमी कर कर दूसरे साइड हमें इसको फ्राई कर लेना है क्योंकि तेल बहुत अच्छा गर्म हो चुका होता है उतने टाइम में और ये सिक जाता है। और देखिए दोनों तरफ से इसको अब मैंने धीमी आंच पे और अच्छे से सेक लिया है और ये बहुत प्यारा सा कलर आ चुका है, बिल्कुल गोल्डन ब्राउन सा दिख रहा है, सुपर क्रिस्पी है ये और बहुत अच्छा फ्राई हुआ है। तो इसी तरह से आपको एग डेविल को फ्राई करना है। इसको लो हीट पे बिल्कुल भी फ्राई नहीं करें, बिल्कुल तेज़ आंच पे फ्राई करें पहले के दो मिनट और उसके बाद में मीडियम फ्लेम पे इसको फ्राई कर लीजिए। इसी तरह से तेल जब दोबारा गर्म कर लेना है हमें और सेकंड बैच को डाल देना है और इसी तरह से हमें सारे बनाकर तैयार कर लेने हैं। तो यहाँ पे बस आपको फ्लेम की एडजस्टमेंट इसीलिए समझनी है कि पहले आप तेज़ आंच रखें और उसके बाद में लो कर लीजिएगा और इस तरह से आप अपने सुपर क्रिस्पी एग डेविल को बना लीजिएगा। तो रमज़ानों पे इफ्तार के लिए बहुत ही ऑसम सिंपल सी रेसिपी है फ्रेंड्स, बहुत ही ईजी बन जाती है। इसका जो हमने डो बनाया है ना वो चिकन के साथ में वो बड़ा बड़ा मज़ेदार लगता है, बहुत टेस्टी लगता है। आप इस तरह से एग डेविल ज़रूर बनाइएगा। आपने पोटैटो के साथ में बनाया होगा, लेकिन चिकन बहुत हेल्दी है, प्लस एग में बहुत सारा प्रोटीन होता है। तो बस आप इसे रमज़ानों में इफ्तार पे एक बार ज़रूर बनाइएगा, बहुत ज़्यादा अच्छी लगेगी, सभी को पसंद आएगी।
अब मैं इसको आपको कट कर कर दिखाती हूँ। बिल्कुल अच्छे से ये पका हुआ है अंदर तक और ये देखिए बहुत अच्छा फ्राई हुआ है। इस तो बस इसी तरह से आप भी चिकन के साथ में Egg Devil एक बार ज़रूर बनाकर देखिएगा, आपको ये बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा, बहुत क्रिस्पी है और बहुत टेस्टी है। तो अगर मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगे फ्रेंड्स तो वीडियो को प्लीज़ एक बार लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ इसे try kjye और मुझे अपने फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। रमज़ान नज़दीक आ रही है इफ्तार पे, आप बहुत सारी इफ्तार की रेसिपीज़ चेक कर सकते हैं मेरे चैनल पे और ऐसे ऐसे अपने मेन्यू में रख सकते हैं और बना सकते हैं उसे। तो बस इस तरह से नेक्स्ट रेसिपी लेकर हाजिर होती हूँ। तब तक अपना ख्याल रखें, दुआ में याद रखिएगा। Bye, thanks for watching.